अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel cook with maher Fatima. Please like and subscribe my channel.
आज हम बनाने जा रहे हैं chicken bonless fry. उसके लिए हमें चाहिए, ले लिया है 300 ग्राम chicken चाहिए हमें बोनलेस। पहले हम इसमें पानी डालेंगे,
आप विनेगर भी डाल सकते हैं।
लेकिन मैं नींबू का रस डाल रही हूँ। इससे क्या जूसी हो जाएगा हमारा chicken और बहुत जल्दी गल के तैयार हो जाएगा। एक अक्खा नींबू निचोड़ रही हूँ मैं। हाफ टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आपके पास जितना टाइम हो, आधा घंटा पौना घंटा, आप इसे मैरिनेट कर सकते हैं। इससे आपका chicken काफ़ी जूसी बनेगा। अब हम इसे आधे घंटे को हमने धो के छान लिया है। पानी देखिए पूरी तरीके से हमने 3-4 पानी से हमने इसे धो लिया है और पानी को छान लिया है छलनी में रख के। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले 1 टेबल स्पून हम सूजी ऐड करेंगे, 1 टेबल स्पून चावल का आटा, 1 टेबल स्पून बेसन, इसे भी हमें ऐड करना है। आप चावल के आटे की जगह पे आप कॉर्नफ्लावर भी यूज कर सकते हैं, अरारोट जिसे कहते हैं। 1 टेबल स्पून जीरा पाउडर, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून नमक। आप नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, हाफ टेबल स्पून काली मिर्चों का powder, 1 tablespoon chaat masala powder, half tablespoon chilli flakes यानी कुटी हुई लाल मिर्ची, स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर अच्छा आएगा। 1 टेबल स्पून अदरक का पेस्ट, थोड़ा सा और हम डाल देंगे, 1.5 टेबल स्पून।
1 टेबलस्पून हरी मिर्च का पेस्ट। अब हम नींबू का रस ऐड करेंगे। एक अक्खा नींबू का रस हम ऐड करेंगे इसमें। 1 पिंच फूड कलर ऐड करेंगे और सारे। अब हम इसे हाथों से मिक्स कर देंगे अच्छे से। अब हम इसे 30 मिनट तक के मैरिनेट करने के लिए रख देंगे ढक के। 30 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे fry कर लेंगे। कढ़ाई में तेल डाल दिया है जो गर्म हो चुका है। अब हम चिकन के पीसेस डालेंगे इस तरीके से। तेल एकदम गर्म हो चुका है। एक एक करके हम सारे पीसेस को डाल देंगे। अब हम इसे पलट देंगे तकरीबन 2 मिनट के बाद। उससे पहले ना पलटें और जल्दबाजी भी ना करें। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम फ्लेम पे कर दिया है। अब हम इसे तकरीबन 5 से 7 मिनट तक पका लेंगे। इस तरीके से हम अलट पलट के अच्छे से fry कर लेंगे। चिकन हमारा ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा गलने के, क्योंकि हमने इसे मैरिनेट भी कर लिया है। boneless chicken fry बनके तैयार है। अब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए कितना बेहतरीन बनके तैयार है। हम इसे तोड़ के दिखाते हैं। देखिए कितना जूसी और कितना क्रिस्पी बनके तैयार है। आप इसे जरूर बनाइए और एंजॉय कीजिए चटनी के साथ।